नमस्कार दोस्तों रिजनेंग गुरू चैनल में आपका स्वागत है देखें दोस्तों यदि आप मेरे वीडियो पहले बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरू करना क्योंकि सब्सक्राइब करना से यह होगा कि मैं जो भी नए वीडियो अप्लोड करूंग एक जन्वरी दो हजार साथ को सोमवार था तो एक जन्वरी दो हजार भीस को कौंसा वार होगा कौंसा वार होगा देखिए इस परकार का सवाल है जा मैं के बार पुछे जाता है जैसे एक जनवरी 2007 को सो मर था तो एक जनवरी 2020 को कौन सा वार होगा तो देखिए इसको अपन दो तरीके से स्वाल करेंगे एक तो होता कोडविदी जो सभी बटाते हैं कोडविदी से और दूसरा तरीक होगा स वर्षूं का अंतर बिना कोड के लिए आपको सॉल करना है तो वर्षूं का अंतर हो जाएगा दो हजार बीस माइनस दो हजार साथ यानि वर्षूं का अंतर है तेरह साल का और लीप वर्षूं की संख्या लीप वर्षूं की संख्या तो यहां पर आप देख सकते हो कि लीप संक्या कितनी होगी तो आपके यहां पर लीव वर्षों की संक्या हो जाएगी देखिए तीन अब तीन कैसे वर्षों का अंतर हो गए आपके तेरे साल का और लीव वर्षों की संक्या तीन देखिए कैसे क्योंकि 2007 से लेकर 2020 की बीच में देखना है कि यहां पर लीव पर्षों की संक्या कितनी है तो देखे दो हजार साथ लीव पर्ष नहीं है क्योंकि इसमें चार का भाग पुरो पुरो नहीं जाता है जिस वर्ष में चार का पुरो पुरो भाग जाता वो एक लीव पर्ष होता है तो देखे दो हजार आठ दो जार आठ है इसके बाद 8 लिपर्ष की गणना होगी 12 की होगी 16 लेकिन 20 की गणना नहीं होगी सवाल को देखे आप आराम से पेचान सब्सक्राइब क्योंकि देखे लीपर्ष का मतलब होता फरवरी का माइना और फरवरी में 28 तरीक तक तो वह सामानिवाश होता है और जूही 59 तरीक लगती है फरवरी की जू ही 29 तारीक लगेगी आपके वो लीपर्स माना जाएगा साल लीपर्स का बला ही हो कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन आपको सवाल में यदि 29 तारीक यानि फरवरी की 29 तारीक से पहले-पहले का पूछा जाए तो वहाँ पर लीवर्ष की गणना नहीं होगी और वहाँ पर देख मालीजे जैसे आपके फरवरी से फरवरी में जैसे मालीजे 29 तारीक है 29 तारीक या 29 तारीक से आगे वाला जो भी मैना है तो वहाँ पर आप लीवर्ष की गणना कर सकते हो लेकिन 29 तारीक से पहले जो भी आपके डेट दे रखिए वहाँ पर लीफर्स की गणना नहीं होगे तो यह सवाल है एक जनवरी 2020 का पुछा है तो यह मैना है जो फरवरी का है फरवरी में भी एक तारीक है यदि यहाँ पर सोरी यह मैना जनवरी का यदि यहाँ पर फरवरी का मैना होता और वहाँ पर 28 तारीक होती तो भी 2020 की गणना नहीं होती मान लेजिए यहाँ पर 29 फरवरी 2020 होता तो यहाँ पर 2020 इसकी गणना हो जाती और मानले जी यहां पर 28 फरवरी दे रहे हो, 28 फरवरी 2020, तो भी इसके गणना नहीं होगी, अद्धे यहां पर लीफ वर्षोंग की संख्या हो जाएगा आपके तीन, तो देखिए, वर्षोंग अंतर 13 साल है, लीफ वर्षोंग की संख्या 3 है, यो हो जाएगा 6, 6 बटा 7, से प्लस दो आएगा ठीक है अब दो को क्या करना है क्योंकि पहले का देरकारबाद का ग्याद करना है सोमार में प्लस करना है तो सोमार प्लस दो सोमार के बाद में मंगलवार और बुद्वार आपका सही आंसर हो जाएगा बुद्वार तो यह तरीका है बीना कोड के आप आंसवर निकाल सकते हैं इस वक्त कुछ भी नहीं करना है आपको यह द्यान में रखना है सबसे पहले देखो यह तरीका कब लगा ना आपको जब तारीक और मैना समान हो जैसे एक जनवरी आगे भी एक जनवरी देखवा तारीक और माईना समान होता आपको इस तरीक से आंसोर निकार सकते हो देखे वर्सुं का अंतर 13 साल का है 2020-2023 साल का लीप परश्रोंगी संक्या होजेगे आपके 3 विसे देखा जाए तो लीप परश्रोंगी संक्या 4 होने चाहे लेकिन यहाँ पर लीप 2020 होता तो लीप परश्रोंगी संक्या आपके 2020 की घंणा हो जाती यानि यहाँ पर लीप परश्रोंगी संक्या 4 हो जाती लेकिन यह सवाल है एक जनवरी 2020 का इस परश्ट है कि यहाँ पर यह फरवरी से पहले का है तो यहाँ पर लीप परश्रोंगी संक्या आपके 3 ही होगी 13 प्लस 3 बराबर 16 16 बटा 7 सेस्पल आईगा आपके 2 2 को करना प्लस 100 मार प्लस 2 बराबर आप कहां सपराज़ेगा बुद्वार ये तो है आपके साधान तरीका अब देखें इसको Code वीदी से कैसे सोल किया जाता है Code वीदी में आपको क्या करना पड़ेगा वो तरीका बता देता हूँ Code वीदी में सबसे पहले आपको चेक करना पड़ेगा क्या 1 जनवरी 2007 को 100 मार था या नहीं था आपको इससे कैसे बरोसा है कि 1 जनवरी 2007 को 100 मार था क्योंकि एग्जामिनर चाहिए तो आपको सवाल वास्तिक दे सकता है कालपनिक दे सकता हमें कोई बरोसा नहीं है तो बरोसा दिलाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा 1 जनवरी 2007 का वार गयाद करना पड़ेगा Code वीदी में क्या होता है फिक्स वार ही होता है आपको चेक करना पड़ेगा क्या 1 जनवरी 2007 को सो मार था चेक कर लेते हैं देखिए कैसे देखो जब आप Code वीदी से पड़ते हो तो आपको एक सुत्र याद होना चाहिए और वो सुत्र है जिसे सुत्र है ता का मतलब तारीक मैं कोड का मतलब महिना कोड देखिए ता का मतलब तारीक मैं कोड का महिना कोड तारीक महिना कोड स कोड यानि सताब्दी कोड प्लस वर्स के अंतिम दो अंक वर्स के अंतिम दो अंक प्लस वर्स के अंतिम दो वर्स के अंतिम दो पूर्णांक बटा चार बटा साथ इस परकार गई आपको सुत्र लगाना पड़ेगा तारीक, मैना कोड, सताबदी कोड, वर्ष के अंतिम दो अंक और वर्ष के अंतिम दो पूर्णांक बटा चार इसका मतलब ही होगा कि यहां पर लेपर सुमी संक्या ग्याद होगी देखे तारीक का मतलब है यहां पर सवाल में सबसे पहरे चेक करना पड़ेगा क्या एक जनवरी दो जार साथ को सोमार था देखे एक जनवरी दो जार साथ इसका वार ग्याद करते हैं तो देखे आप तार तारीक प्लस मैना कोड आप यहां पर देख रहे हो कि 2000 साथ एक सामानी वर्ष से तो सामानी वर्ष में जर्वरी का कोड एक होता है तारीक प्लस मैना कोड में आपके एक हो जाएगा तारीक मैना कोड और सताब्दी कोड कैसे क्यात किया जाता है सताब्दी में 400 का भाग लगा तो देखो तारीक मैना कोड सताबदी कोड वर्स के अंतिम दोंग अंतिम दोंग क्या है जीरो साथ जीरो साथ देखो तारीक मैना कोड सताबदी कोड वर्स के अंतिम दोंग यानि जीरो साथ है देखो वर्स के अंतिम दो पूर्णाग में आपको चार का भाग लगाना है तो यहां पर अपन देख रहे हैं यहां लिख देते हैं जैसे देखें तारीक बराबर हो जाएगी आपके एक तारीक प्लस महिना कोड प्लस सताबदी कोड वर्स के अंतिम दो अंक और साथ में आप चार का भाग लगाओ साथ में चार का पुरा पुरा भाग जाना चाहिए तो साथ एकम साथ साथ में चार का पुरा पुरा भाग केवल एक बार ही जाता है तो यहां पर आ जाएगा एक बटा साथ देखो इस परकार इस परकार आपको क्या करना देखो तारीक बाइना कोड सताबदी कोड वर्ष के अंतिम दो अंग और अंतिम दो अंग में आपको चार का भाग लगाना है तो साथ में चार का भाग लगाते हैं तो साथ एकम साथ भाग केवल एक बार पूरा पूरा जाता है तो यहां पर अपन लेकेंगे एक बटा साथ यहां पर अपन क्या कर लेते हैं योग कर लेते हैं तो देखिए योग होजएगा आपके जिसे 7 रेक 8 8 दो 10 दो 16 16 बटा 7 यहां पर सेसपल आएगा देखिए 7 रेक 8 8 दो 10 10 16 16 में आप 7 का भाग लगाओ सेसपल आएगा आपके 2 अब यहां पर आपको देखना सब्ता के कोड दो कोड होता है तो दो कोड होता है आपके सोमार का क्योंकि एक कोड होता है रविवार का दो होगा सोमार का तो दो कोड होता है दो कोड होता है सोमार का इसका मतलब यह है कि यह जो भी सवाल पूछा चारा है यह सवाल एक वास्त्रिक सवाल है क्योंकि यहां पर भी सोमार दे रखा है और अपने यहां पर भी कांस वर क्या रहा है सोमार अब अपने को बरोसा इस सवाल पर बरोसा हो चुका है कि एक जनवरी 2007 को सोमार था इसके आ तारीक, तारीक का मतलब एक, तारीक प्लस माईना खोर देखिये 2020, एक लीपष है और लीपष महर्ण जन्वरी का खोर 0 होता है तो तारीक प्लस माईना खोर्ड प्लस सतावदी कोर्ड, क्यूंकि 2000 है सतावदी सताब्दी कोड़ 2000 में आपके 400 गवाग पूरो पूरो जाता है सेसपल आएगा आपके 0 और 0 का कोड़ होता अच्छे तारीक माइना कोड़ सताब्दी कोड़ वर्स के अंतिम 2 अंग और आपको पता कि 20 ना वर्स के अंतिम 2 अंग ना आपको 4 का भाग लगाना ये 5 बार भाग पूरा पूरा जाएगा बटा 7 25 25 25 से 31 रे 32 32 बटा 7 सेसपल आएगा 4 4 केसे क्योंकि 32 में 7 का भाग लगाता है तो 7 चोके 28 बाकी बचके आपके 4 जो सेसपल है याप पर 4 अब आपको देखना कि 4 कोड होता है तो आपको सब्ता में 4 कोड क्योंकि सब्ता में 4 कोड होता आपके बुद्वार का आपका सही आंसर हो जाएगा बुद्वार तो देखिए अपन साधारन तरीके से करते हैं टाइम बहुत कम लगता है लेकिन इस कोड वीदे से करते हैं पहले इसको चेक करना पड़ता है एक जनवरी 2007 को शोमार था इसी आदार पर एक जनवरी 2020 का वार हो जाएगा आपके बुद्वार आप यहां पर तुलना कर सकते हूं कि साधार्ण तरीके में टाइम जयदा लगता है या फिर कोड विधी में तो आप यहां पर तुलना करोगे तो आपको इस परस्ट पता हो गया कि कोड़ वीदी टाइम ज्यादा लेती है और शाधरन तरीका मेरे जो आपको बता है उसमें बहुत ही कम ताइम में आप आंस्वर दे सकते हो देखिए अगला सवाल अगला सवाल आपके सामने जैसे अगला सवाल है एक जनवरी दो हजार बारा को रविवार था तो एक जनवरी दो हजार पच्चास को वार होगा यह सवाल है देखिए एक जनवरी दो हजार बारा को रविवार दे रखा है फिर आपसे पूछा एक जनवरी दो हजार पच्चास को कौन सा वार होगा तो इस परकार आप आऊंसवार निकाल सकते हो सबसे पहले साधरन तरीक का लगाना होगा 38 38 साल का आपके अंतर हो गया फिर हो जगर लीप वर्सूं की संख्या यहां पर आपके लीप वर्सूं की संख्या कितनी होगी देखे चेक कर लेते क्योंकि 2012 एक लीप अशे तो 2012 4 साल ओड जोड़ते हो 11,4,16,20,24,28,32,36,40,45 और 48 यहां पर आप देखते हो तो लीप वर्सूं की संख्या देखे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस तो आपके यहाँ पर लीव परशों की संक्या 10 हो जाएगी तो अंतराल है 38 और लीव परशों की संक्या आपके 10 दोनों का यूग करंगे 48 48 में 7 का भाग लगा दो तो सेस्पल आएगा आपके 6 48 में 7 का भाग लगाओ तो सेस्पल आएगा 6 अब 6 को क्या करना प्लस करना क्योंकि 2012 का देरका है और 2050 यानि पहले का देरकार बाद का ग्याद करना प्लस हो जाएगा तो 6 को प्लस करना है रविवार प्लस छे रविवार के बाद में देखो रविवार के बाद में क्या आएगा रविवार के बाद में सोमार मंगलवार बुद्वार गुरुवार शुकुरुवार और सनिवार देखिए रविवार प्लस छे रविवार के बाद में देखिए सोमार मंगलवार बुद्वार गु कोडवीधी माल लिजे आपके पास सादन तरीका नहीं होता तो आप कोडवीधी से आश्वान निकालते लेकिन कोडवीधियों Time ज instructor लगेगा वह तरीका भी मैं आपको बताती ओ देखे दूसरा तरीका होगा अपने कोडवीधि द्वारा आश्वान निकालना तो कोडवीध में हमेस्था और निकाला जाता है एक जनुवरी 2012 को रविवार था या नहीं था हमें नहीं पता, लेकिन कोडवी दी बता देगी क्या एक जनुवरी 2012 को रविवार था या नहीं था, चेक कर लेते हैं तो दीखे, सबसे पहले आपको चेप करना होगा क्या एक जनवरी दो जार बार को रगगर था तो सबसे पहले तारीक एक प्लस माइना कोड माइना कोड यहां पर हो जाएगा जनवरी का 0 क्यों होगा क्योंकि दो जार बार एक लीव पर्ष होता और लीव पर्ष में जनवरी का कोड होगा 0 तारीक प्लस माइ 2, 2 पुरणा आग में आपको 4 का भाग लगाना राग क्योंग लगाना? क्योंकि ले पर्षिघ के सहंख्या ग्यात करने लिए, तारीक, मेना कोड, सताब्धी कोडी कोड वर्स के अंतिम 2 ल neighbors पर अंतिम 2 लग पर आपको चार साथ का भाग लगओ 21 तक भाग पुरह यानी 2 में भाग जाएगा सातकम साथ 57321-25 हमाण पूरह जाता से इसपल आपकी एक आइगा आपको याद करना कि एक सम्ता का कोड होता है तो एक कोड होता तो यहां पर एक कोड होता है राविवार का अता इस पश्ठ है एक जनुवरी 2012 को रविवार ही था इसका मतलब यह कि जो भी सवाल पूछा चार एक वास्त्विक सवाल है लेकिन के बार एक जमिनर आपको वास्त्विक की जगए कालपने सवाल भी देशकता है मानलेचे यहाँ पर रविवार की जगे वो सोमार दे देता है रविवार की जगे सोमार दे सकता है रविवार की जगे आपको मंगलवार दे सकता है यहाँ पर सनिवार दे सकता है कुछ भी दे सकता है देखे अब क्या करना होगा आपको इसका मतलब यहीथ कि 1.01.2012 को रविवार था अब इसी आदार पर आपको क्या करना होगा अगला 1.01.2050 का ग्याद करना होगा तो देखिए सबसे पहले तारीक प्लस मैना कोड देखिए 2050 एक सामानी वर्ष होता है और सामानी वर्ष में जनवरी का कोड एक होता है तो तारीक प्लस माइना कोड प्लस सताब्दी कोड क्योंकि दो जार है सताब्दी कोड होजेगा छे तारीक माइना कोड सताब्दी कोड वर्ष के अंतिम दो आंके पचास और 50 में क्योंकि वर्ष के अंतिम दो पूरणाग में आपको 4 का भाग लगाना है 50 में आप 4 का भाग लगाओ तो भाग जाएगा आपके 12 बार पूरा पूरा 12 चोके 48 तो भाग 48 में 12 बार भाग 7 का पूरा पूरा जाएगा बटा 7 देखे वापस तारीक, महिना कोड, सताब्दी कोड वर्ष के अंतिम दो अंग और अंतिम दो अंग में आपको 4 का भाग लगाना है तो 50 में आप 4 का भाग लगाते हो तो आपके यहां पर पूरा पूरा भाग जाएगा आपके 12 बार ठीक है जिरो कोड होता है सनिवार का जिरो कोड होता है सनिवार का तो आपका सही आंस्वर होगा सनिवार इस परकार कोड विदी और साधर्ण तरीके साब आंस्वर निकाल सकते हो देखिए अगला सवाल देखिए आपको साधर्ण तरीका कब लगाना है जब तारीक तता महीना समान हो जैसे एक जनवरी और यहाँ पर भी एक जनवरी तारीक तता महीना समान हो वहाँ पर आपको साधन तरीके से सौल करना है क्योंकि साधन तरीके में टाइम बहुत कम लगता है और code within time बहुत ज़्यादा लगता है लेकिन कई जगे code within भी बहुत ज़्यादा उप्युक्त होती है और कई जगे साधरन तरीका ज़्यादा उप्युक्त होता है आपको दोनों तरीका को साथ में याद रखना है कि जब सवाल simple हो simple का मतलब तारीक मैना समान हो और वर्सुम का अंतरचाई कितना भी हो वहाँ पर आपको साधरन तरीका लगाना है यानि बीना code के आप आंस्वर निकाल सकते हो माल लिजे यदि सवाल कुछ अलग परकार का हो सवाल आपको direct पूछा जाए direct का मतलब जैसे 15 अगस्त 1947 को कौन सा वार था इस परकार के आपको सवाल पूछा जाए तो वहाँ पर आपके code विदी ज़्यादा उप्युक्त होगी तो वहाँ पर आप code विदी लगा दो सवाल simple इस परकार का सवाल हो तारीक माईना समान हो तो आप साधान तरीका लगो और direct सवाल पूछा जाए सीधा सवाल पूछा जाए जैसे 15 अगस्त 1947 को कौन सा वार होगा तो वहाँ पर आपको लगानी code विदी जैसे इसको check करी लेते हैं जैसे अगला सवाल अपने बन जाएगा 15 अगस्त 1947 को कौन सा वार था जैसे माले जी ये सवाल बनता है 15 अगस्त 1947 को वार था ये सवाल तो आपको क्या करना है ये सवाल सीधा सा पूछा जा रहा है कि 15 अगस्त 1947 को कौन सा वार था इस सवाल में आपको code विदी लगानी पड़ेगी देखे कोडविदी लगा देते हैं कोडविदी क्या कहते हैं सबसे पहले होगा आपके तारीक तारीक बराबर 15 प्लस माइना कोड माइना कोड आपको याद होगा 14, 40, लिख देते हों याबर 14, 40 25, 0, 3 और 61, 6, 6 इस परकार आपको देखना आपका अगस्त का माइना हैं तो देखे जनवरी फरवरी, मार्च, अप्रेल, मई, जोन जुलाई, अगस्त आपका कोड हो जाएगा 3 क्योंकि अगस्त का कोड हो जाएगा 3 तारीक माइना कोड तारीक प्लस माइना कोड और सताब्षी यहाँ पर उननीसों किहें 19 बटा चार सो उननीसों में आप 400 का भाग लगाऊँगी तो सेस्पल नहीं आपको 4 का भाग लगाना है तो भाग जाएगा 21 जो के 40 21 वार पुरा पुरा जाएगा बटा साथ इस परकार तो देखें इनका योग कर लेते हैं 47 और 11 अठावन अठावन प्लस तीन अठावन प्लस तीन आपके हो गए आपके आपका योग हो गया 76 इसमें आप साथ का भाग लगाओ सेश पलाएगा आपके 6 क्यूंकि 76 में आप सेवन का भाग लगाएगे तो आपके सेश पलाएगा 6 अब आपको चे करना कि 6 कोड होता है सप्ता के कोड आपको याद है तो छे कोड होता है छे कोड होता है सुक्रवार का छे कोड होता है सुक्रवार का तो आपका सई आंसर होजेगा सुक्रवार इस परकार आपको साधन तरीका और कोड विदी दोनु तरीके से आंसर निकालन और डाइरेक्ट सवाल पूचा जाए इस परकार का 15 अगस्त 1947 इसको कौन सवार इस परकार का सवाल हो तो आप वहाँ पर code विदी से आंस्वर निकलो क्योंकि यहाँ पर code विदी उप्रुक्त है और simple सवाल हो तो वहाँ पर आप साधर्न तरीके सांस्वर निकाल सकते हो तो मैंने आपको दोनु तरीके बता दिये एक code विदी बता दिये और साधर्न तरीका बता दिये आपको जो तरीका अच्छा लग उस तरीके साब आंस्वर निकाल सकते हो देखिए आपको मेरे वीडिया अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जीए